दोस्तों इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं, अगर आपने भी दो हज़ार इक्कीस में बिहार बोर्ड से इंटर पास किया है और आप भी इंतजार कर रहे हैं कि आप लोगों को प्रोत्साहन योजना का पैसा कब से मिलेगा, कब से इनके लिए यहाँ पर जो अप्लाई लिया जाएगा, क्योंकि इसको लेकर के यहाँ पर एक छोटा सा नोटिफिकेशन यहाँ पर जारी किया गया है। पूरी डिटेल के साथ हम आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं कि यहाँ पर इंटर पास यहाँ पर छात्रा कब से यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं और किस तरीके से आपको यहाँ पर आवेदन देना होगा, सारी जानकारी हम आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं। वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक देखते रहिए और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इस तरह के लाल रंग वाले सब्सक्राइब वाले बटन को क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको इसी तरह की हमेशा इंफॉर्मेशन मिलती रहे। तो चलिए आपको फटाफट बताते हैं। जैसा कि आप लोग देख पा रहे हैं, हम आपको यहाँ पर न्यूज़पेपर कटिंग के माध्यम से दिखा पा रहे हैं और ये आज ही का न्यूज़पेपर कटिंग है, दस दिसंबर दो हज़ार इक्कीस को यहाँ पर प्रकाशित की गई है। यहाँ पर देखिए साफ तौर पर एक update दिया गया है कि यहाँ पर बिहार सरकार जिला अल्पसंख्यक कल्याण कार्यालय के द्वारा पर एक सूचना जारी किया गया है, जो कि यहाँ पर देख सकते हैं कि मुख्यमंत्री अल्पसंख्यक विद्यार्थी प्रोत्साहन योजना दो हज़ार इक्कीस के अंतर्गत, यानी कि मुख्यमंत्री अल्पसंख्यक जो यहाँ पर अल्पसंख्यक कैटेगरी में आते हैं, जिन्होंने बिहार बोर्ड से इस बार दो हज़ार इक्कीस में इंटर पास किया है और यहाँ पर बिहार विद्यालय परीक्षा समिति पटना देख पर कि दिया गया है इंटर प्रथम श्रेणी से उत्तीर्ण अल्पसंख्यक केवल छात्राओं को यानी कि लड़कियां का प्रतिवेदन यानी कि जमा हेतु आवश्यक सूचना। तो इस तरीके से यहाँ पर उनके लिए एक आवश्यक सूचना दिया गया है अप्लाई करने के लिए और ये केवल लड़कियों लोगों के लिए यहाँ पर जो है जारी किया गया, जो यहाँ पर अल्पसंख्यक कैटेगरी में आते हैं और जो यहाँ पर प्रथम श्रेणी से इंटर यहाँ पर आए हैं। तो यहाँ पर बताया गया कि मुख्यमंत्री अल्पसंख्यक विद्यार्थी प्रोत्साहन योजना के अंतर्गत वर्ष दो हज़ार इक्कीस में बिहार विद्यालय परीक्षा समिति यानी कि बिहार बोर्ड से इंटरमीडिएट श्रेणी में उत्तीर्ण कुल सात सौ चौंतीस के यहाँ पर जो सूची अल्पसंख्यक कल्याण विभाग बिहार पटना द्वारा यहां पर उपलब्ध कराई गई है। यानी कि सात सौ चौंतीस यहां पर जो सूची इंटरमीडिएट यहां पर एक लिस्ट जारी किया गया है, जिसमें यहां पर देख पा रहे हैं कि शेष बचे कुल तीन सौ चौबीस छात्राओं को इस प्रेस विज्ञप्ति के माध्यम से सूचित किया जाता है। इस तरीके से यहां पर प्रणाली के तहत प्रोत्साहन राशि का वितरण किया जाना है। तो यहाँ पर राशि को लेकर के बताया गया है। अतः यहाँ पर वर्ष दो हज़ार इक्कीस में इंटर प्रथम श्रेणी से अल्पसंख्यक छात्राएं इस योजना के लाभ प्राप्त करने हेतु ये प्रकाशित यानी कि ये सूचना यहां पर जारी किया गया है, जो कि यहां पर तिथि के पंद्रह दिनों के अंदर अपना यहां पर अभिलेख तथा आपको पंद्रह दिन यानी कि आज यहां पर ये नोटिस जारी किया गया तो आपको पंद्रह दिन से पहले आपको यहां पर अप्लाई कर देना है। और अप्लाई किस प्रकार से होगा, आपको ऑफलाइन के माध्यम से लिया जाएगा और आपको कौन कौन से डॉक्यूमेंट देने होंगे वो भी यहां पर मेंशन किए गए हैं। जैसे यहां पर देखिए आपका अंक पत्र यानी कि मार्कशीट लगने वाला है, प्रवेश पत्र यानी कि आपका एडमिट कार्ड लगेगा, एडमिशन का रसीद लगने वाला है, बैंक पासबुक एवं आधार कार्ड, इन सब का आप यहाँ पर फोटोकॉपी करवा लेंगे और आपको मोबाइल नंबर भी साथ में अपने विद्यालय के माध्यम से, तो अपने विद्यालय में जाकर के जमा करेंगे।
अपने विद्यालय के माध्यम से या फिर स्वयं यहाँ पर देख पा रहे कि कार्यालय में जमा करना सुनिश्चित करेंगे। यानी कि आपके जिला में जो कार्यालय होगा अल्पसंख्यक का, वहां से भी आप यहाँ पर आवेदन दे सकते हैं। आपको यहाँ पर जो डॉक्यूमेंट जमा करना होगा। सबसे बेहतर होगा आप अपने विद्यालय में जाकर के पता करें, कॉन्टैक्ट करें और वहां पर जो है इन सभी डॉक्यूमेंट को यानी कि इन सभी कागजात को वहां पर जमा करेंगे ताकि आपको इसकी यहां पर जो राशि दी जाएगी। और ये केवल उन्हीं लोगों के लिए जिन्होंने यहां पर दो हज़ार इक्कीस से बिहार बोर्ड से इंटरमीडिएट से यहां पर जो पास किए, जो प्रथम श्रेणी से पास हुए हैं, केवल लड़कियों के लिए यहां पर यह सूचना यहां पर जारी किया गया है। तो उन लोगों का यहाँ पर जो ऑफलाइन के माध्यम से विद्यालय के द्वारा यहाँ पर जो अप्लाई लिया जा रहा है। बाकी अगर यहाँ पर दूसरे, जैसे कि ये जो नोटिस यहाँ पर जारी किया गया है सारण छपरा जिला से यहाँ पर जारी किया गया है, लेकिन अब यहाँ पर हर जिला में यहाँ पर अप्लाई लिया जा रहा है। तो आप अपने विद्यालय में जाकर के पता करिए कि आपके जिला में यहाँ पर जो अप्लाई लिया जा रहा है या फिर नहीं लिया जा रहा है। अगर आपके जिला में यहाँ पर अप्लाई लिया जा रहा है तो आप ये सब कागजात के साथ जमा कर देंगे और इनका यहाँ पर जो लाभ ले सकते हैं। बाकी यहाँ पर देखिए कॉन्टैक्ट नंबर भी इनका दिया हुआ, अधिक जानकारी के लिए आप यहाँ पर कॉल भी कर सकते हैं। अगर आप इन पेपर कटिंग को, न्यूज़ को अच्छी तरीके से पढ़ना चाहते हैं तो मैं Telegram में भी डाल दूंगा। Telegram से आप इन न्यूज़ को अच्छी तरीके से रीड करके पढ़ सकते हैं। Telegram का लिंक आपको नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पर जो बाकी कैटेगरी के लोग हैं, जैसे कि एस सी हो गया, एस टी हो गया या जनरल कैटेगरी में आते हैं, तो उन लोगों को क्या करना, अपने विद्यालय में ही जाकर के आपको पता करना है कि आपके लिए यहाँ पर अप्लाई लिया जा रहा है या फिर नहीं लिया जा रहा है। तो यहाँ पर इसमें केवल यहाँ पर अल्पसंख्यक के बारे में यहाँ पर इस नोटिस में जारी किया गया है। सो इस प्रकार यहाँ पर दिया गया है। तो ये जानकारी आप लोगों को देना था। अगर आपको जानकारी पसंद है तो वीडियो को लाइक करें और अपने फ्रेंड के साथ भी जरूर शेयर करें ताकि उन लोगों को भी इसके बारे में जानकारी मिल सके।